नमस्कार किसान साथियों, मैं राजूराम राठौड़, तहसील बिलाड़ा, जोधपुर, राजस्थान से। आज सबसे पहले मैं अपने मोबाइल नंबर इस वीडियो में दे रहा हूँ ताकि आपको पूरा वीडियो देखने से पहले नंबर सेव करने के लिए मिल जाए। आप ये नंबर अपने मोबाइल में नाम सहित लिखकर रखें, राजू राम राठौड़, तहसील बिलाड़ा, जोधपुर, राजस्थान से। साथियों, आज आपको इस वीडियो में जो मोबाइल की स्क्रीन पर कुछ उत्पाद नज़र आ रहे हैं, ये आप सबके लिए, क्योंकि हमने कई बार वीडियो डाले जैविक खेती में जीरे का फंगिसाइड कैसे घर पे बनाएँ। अक्सर सभी किसान भाई इस समय जीरे की खेती को लेकर बहुत परेशान हैं। कई तरह के बाजार से महँगे रसायनों का उपयोग करने के बाद भी उनके खेत में जीरे की जड़ गलन, जड़ का काला पड़ना, लाल पड़ना, जड़ का आधा गीलापन होके पौधा हरा ही मुरझा जाना, इस प्रकार की शिकायतें बहुत आ रही है। महँगे से महँगे रसायनों का उपयोग करके कृषि रक्षकों का वो खेतों में निरीक्षण करने के बाद भी इसका उपाय अभी तक सक्षम नहीं ढूंढ पाए हैं। तो जैविक तरीके से आज आपको हम दिखाने जा रहे हैं कि आप आपके खेत में अगर एक एकड़ में जीरा है, हम आपको एक एकड़ के माप के अनुसार ही उत्पाद बना के तैयार करके बताएँगे कि इसका उपयोग आपको कैसे करना है, कब करना है और क्या-क्या मटेरियल आपको उत्पाद बनाने के लिए लेना है। अगर आप इससे पहले रासायनिक खेती करते हैं या जैविक खेती करते हैं, ये कोई मायने नहीं रखेगा। मायने ये रखेगा कि आपके खेत में क्या बीमारी है, उसका आयुर्वेद तरीके से घरेलू उत्पादों का उपयोग करके आप जो उसका निवारण करेंगे वो हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं। अगर आप इससे पहले कई तरह के रसायन उपयोग करके देख चुके हैं और आपको संतुष्टि नहीं मिली और आपके जीरे की जो बीमारी है वो ठीक नहीं हो रही है, तो जो आपको हम इस वीडियो की स्क्रीन के कुछ ऊपर उत्पाद दिखा रहे हैं, इसका अगर एक बार आप उपयोग करके देखिए। मैं आपको पिछले 12 वर्षों का अनुभव आज इस वीडियो के साथ शेयर कर रहा हूं। हम कई सालों से जीरे के अंदर फंगिसाइड का उपयोग नहीं करते, घरेलू तरीके से ही फंगिसाइड बनाकर इसका उपयोग करते हैं। तो सबसे पहले हम जो उत्पाद लिए हैं वो है अदरक। ये एक एकड़ का माप हम आपको दिखाएंगे। वैसे हमारे पास जीरे का क्षेत्रफल बहुत ज़्यादा है, एक एकड़ का माप ताकि आप सभी इसको समझ जाएं। एक एकड़ के लिए लेना है आपको एक किलो गीली अदरक।
एक किलो लेना है गुड़। अगर आपको काला गुड़ मिल जाए तो बढ़िया है। ऐसा गुड़ जो है मेरे सामने आप देख रहे हैं, ये गुड़ भी आप ले सकते हैं। और इसके साथ लें पाँच लीटर गोमूत्र। ये तीन उत्पाद केवल काफ़ी है आपके खेत में जीरे की जड़ अगर गलन से खराब हो रही है, पौधा मुरझा रहा है, लाल पड़ना या फिर अल्टरनेरिया ब्लाइट जिसे आप झुलसा रोग कहते हैं, उसका भी हम नया तरीका इसके साथ जोड़ के बता रहे हैं। आधा किलो तंबाकू पाउडर, आधा किलो लहसुन, इन सबको जैसे कि अदरक को छोटे टुकड़े किए जा रहे हैं और सामने मिक्सी पड़ी है, इस मिक्सी के अंदर इन सबको इतना महीन करके इस बकेट के अंदर डाल देंगे। तो आज हम जड़ गलन, तना गलन के साथ जो झुलसा रोग है उसका नियंत्रण भी आपको बताने जा रहे हैं। ये हम बहुत समय से प्रयोग करते आ रहे हैं। उन खेतों में जहाँ हम बार-बार जीरा लगाते हैं और बार-बार जीरा लगाने से सबको पता है कि ऐसी अक्सर शिकायत आती है जड़ गलन, तना गलन। तो आपको अगर एक एकड़ में तना गलन, जड़ गलन या फिर झुलसा रोग है, किसी भी कारण से रसायनों का उपयोग करने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा है, तो सबसे पहले पाँच लीटर गोमूत्र लेना है इस बकेट में जैसे हमने लिया है। गोमूत्र आप गाय का लें, ये जरूर ध्यान रखें। एक किलो गुड़, एक किलो अदरक, आधा किलो लहसुन, इसको आपको छीलना है, कलियों को पीसना है। आधा किलो तंबाकू आप देख रहे हैं, ये हमने खैनी जैसा तंबाकू पाउडर जो बारीक है वो लिया है। इन सबको हम इसके अंदर डाल के, अभी रात का समय है, नीम के पत्ते इसमें सुबह हम एक किलो डालेंगे चटनी बनाकर। ये सारे उत्पादों का समावेश करके हम इसको, या आप अगर इसको बनाने का प्रयास करें तो अगर आपको पहले उत्पाद बना के रखना है तो 10 दिन रखना है। अगर किसी भी कारण से आपको समय नहीं मिला, आप उत्पाद बना नहीं पाए और आपात ऐसी स्थिति होगी मौसम परिवर्तन से आपके जीरे में जड़ गलन, तना गलन, अगर आपको कल ही इसका उपयोग करना है तो ये जो आप इस मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर जो चार उत्पाद और ये पांचवा और नीम की पत्ती, इसको गलाने के बाद इसको गलाने के बाद हल्का गुनगुना गर्म कर लें। जब ये गुनगुना गर्म हो जाए, इसको आप छान कर कपड़े से एक एकड़ में जितना आपके स्प्रे पंप में पानी लगता है, उस पंप में ये सारे उत्पाद को मिलाकर शाम के समय गहरा स्प्रे करना है। इस बात का आप विशेष ध्यान रखें, जीरे की फसल में खेत में हल्की नमी होनी चाहिए। अगर नमी नहीं है और रात्रि में ओस गिरती है तो भी आप इसका गहरा स्प्रे करें। गहरा स्प्रे करने से इस अर्क के जो गुण हैं, इसके अंदर जो बैक्टीरिया तैयार होंगे वो सीधे जाकर पौधे की जड़ के साथ, जड़ के पास जो नुकसानदायक बैक्टीरिया पौधे को खराब कर रहे हैं उसके ऊपर जाकर ये काम करेगा। किसान साथियों, अगर आप, मैं आपको फिर से बता रहा हूं, अगर आप सारे प्रयोगों को उपयोग करके थक चुके हैं जीरे की फसल कर के लिए विशेषकर, तो आप सबसे पहले एक एकड़ के लिए एक किलो अदरक लें, एक किलो गुड़ लें, पाँच लीटर गोमूत्र लें। ये तो हो गया जड़ गलन, तना गलन। और झुलसा रोग का प्रकोप अगर साथ ही है, क्योंकि एक खेत की समस्याएं अलग-अलग होती है और हर किसान की समस्याएं अलग-अलग होती है, वैसे ये दो उत्पाद ही काफी है, पर आपको इसको प्रभावी तरीके से बनाने के लिए और झुलसा नियंत्रण करने के लिए लहसुन की कली, तंबाकू पाउडर, तंबाकू का उपयोग करने से पौधे की ग्रोथ जो है वो और अधिक बढ़ जाती है, पौधा फोटोसिंथेसिस बढ़िया करता है, अच्छा करता है और पौधे में लचकपन ज़्यादा आता है, हरापन ज़्यादा आता है, कोंपले ज़्यादा आती है, फुलवारी ज़्यादा आती है। अगर आपके खेत में पहली फुलवारी होते वक्त झुलसा आया है, जड़ गलन हो रही है, तो इसके साथ आप एक एकड़ के माप के हिसाब से एक लीटर देसी दारू भी मिलाकर इस्तेमाल करें, इससे भी आपको बहुत लाभ होगा। फूल अधिक आएंगे, जीरे का पौधा जो है उसका फैलाव अधिक होगा, उत्पादन आपको अधिक मिलेगा। तो साथियों, इस वीडियो में जीरे की जड़ गलन, तना गलन, झुलसा का नियंत्रण हमने आपको जैविक तरीके से बताया है। आप जरूर ऐसा प्रयोग करके संतुष्ट होंगे। धन्यवाद।